हेलो स्टूडेंट्स हावर यू सो आज हम आपको नेक्स चैप्टर सिक्स चैप्टर के बारे में बताएंगे जिसके अंदर चैप्टर का नाम है पूर्णांग इस बारे में आप पहले से ही परीचित हैं क्योंकि आपने बेसिक कंसेट के अंदर ये सबी चीजे पढ़ी प्राकर संख्या, पूर्ण संख्या, अभाज्य संख्या, भाज्य संख्या इन सभी के बारे में आपने अच्छे तरह से रिड़ किया है तो सबसे पहले हम प्राकर संख्या के बारे में देखेंगे कि प्राकर संख्या क्या होती है इस बारे में आप भली बाती जानते हैं क कि प्राकर संख्या हमारी जो गिनती है वह संख्या जो एक, दो, तीन, चार, पांच से इस परकार की जो संख्या होती है यानि कि एक से सुरू होती है और अनंत तक चलती है वो हमारी प्राकर संख्या होती है पूर्ण संख्या जैसे इसी में यदि हम देख एक, दो, तीन इस और पूर्ण संख्या होती है जीरो एक दो तीन ये आपकी हो गई पूर्णांग संख्या जो हमारी होती है जिसके बारे में हम आज वर्णन करेंगे ये वह संख्या वह संख्या जो पूर्ण संख्या और रिनात्मक संख्याओं का संख्या होता है इसका मतलब है जैसे माइनस तीन माइनस दो माइनस एक फिर जीरो फिर एक दो तीन इस परकार से और यह ऐसे डाटिक आगी इस परकार से आगी यानि कि यह जो संख्याओं है इनको हम रिनात्मक कहते हैं यह संख्याओं है इसको धनात्मक कहते हैं तो यहां पर नाम दो आ गय जो जमा वाले संख्या होती है जैसे जमा एक जमा दो जमा तीन जमा चार इस प्रकार की जो संख्या होती है वो हमारी धनात्मक संख्या हो गई और रणात्मक जो संख्या है हमारी वो हमारी होगी माइनस एक माइनस दो माइनस त्टीन इस प्रकार की जो संख्या होती है वो हमारी रणात्मक संख्या ही हो गई तो ये तो आपकी इसकी परिवासा थी पूर्णांग की, इसके बाद आगे देखिए, इसके अंदर दिया हुआ है कि परवर्ती संख्या क्या होती है, परवर्ती का मतलब है कि जो दी गई संख्या है, उसमें अगर एक बढ़ाकर लिखा जाए, वो हमारी परवर्ती संख्या ह हो गई पूरु वर्ती इसमें नाम से ही पता है पूरु पूरु माने होता है पहले जो दी गई है उसमें यदि एक कम कर दिया जाए तो वो पूरु वर्ती हो गया जैसे तिरान में की ही परवर्ती संख्या क्या हो गया तिरान में में एक जोड़ देंगे चुरान में यह आपकी हो गई यह आपका परवर्ती संख्या हो गई इसको आप सक्सेसर भी कह देते हैं सक्सेसर कहते हैं इंगलिस के अंदर उसके बाद एक हमारी होती है प्रोर्शिसर संख्या पूरु वर्ती तो हमारी जैसे नाइन्टी फाइफ यानकी पिच्चान में की पूर्वर्ती संख्या तो पिच्चान में मैं से एक घटा देंगे चुरान में तो ये आपकी इसको आप कहते हैं प्रोसिसर संख्या क्या कहेंगे प्रोसिसर संख्या ठीक है तो ये इस परकार से इसका यूज किया जाएगा आगे देखिए संख्या रेखा पर निरूपन करना ये अग लाइन है और ये हमारे पास इसका सेंटर पॉइंट है जीरो इसके राइट साइड में ये राइट साइड है ये पलस का होता है ये पलस दो पलस तीन पलस चैर और ये हमारे 4-2-10-5 का आ गया 12-5 को संख्या रिखा पर निरूपन करना है तो इह सबसे पहले तो जमां का है तो नहीं हो गया और यह जी हो गया और पांची मतलब है दो और तीन का आदहा तो इसका मतलब है यह जो है यह पॉइंट थे यह जो पॉइंट है एक 2-10 यह minus का है इसको अगर आप represent करेंगे तो कैसे करेंगे 2 तो ये पूरा इसका आधा करेंगे तो 5 शोरिक और ये 6 7 और 8 लगबग ये ये जो है line ये minus के 2 दस्मलाव 8 को represent करती यानि कि ये 0 जो है ये 0 है इसके left side में अगर आप चलेंगे तो हमारी negative ट्रम होगी और right side में यदि आप चलेंगे तो positive terms होगी वो पूछ सकता है कि 3 के right में कितना है तो आप इसमें घटा 2 आ गया अब वो पूछ सकता है कि जमा 2 के left में क्या है तो left इदर आएगा तो हमारे पास जमा का एक पूछ सकता है कि घटा 2 जमा के तो होगा तो लिखेंगे यस क्योंकि यह इदर left है इसका और यह इसका right हो गया ठीक है इस प्रकार से इसका संख्या रिखा में निरुपन हो गया यह यह दोनों आपका यह complete हो गया है अब इसके बाद में इसमें क्या करना है कि greater than और less than इसमें आप simple सी बात है यह 5 है और यह 3 है और यह ऐसे box है तो 5 बड़ा है किसे 3 से तो आप इस प्रकार से करेंगे निशान यानिकी जो है 5 जो है वो तीन से बड़ा ओ गया और छोटा होगा तो इस प्रकार से निशान आ जाएगा ये छोटा होगा ठीक है ये इस परकार से इसके निशान रुपित करने हैं एक कुछ distance क्या है इसमें ये बताया गया है कि जैसे अपोजिट और उसके उस परकार जैसे पूरो पूरो का विपरित क्या होगा पस्चिम होगा तो इसमें 6.1 जो exercise है उसमें इसी परकार से बताया गया है आप एक बार इनको अच्छी तरह से आप पढ़ेंगे और इनकी बेसिक चिज़ें हैं वो याद करेंगे और उसके बाद next वीडियो में 6.1 exercise आपको करवाई जाएगी thank you have a nice day bye bye